सो गाइज क्या आने वाले जितने दिन बचे हैं उसके अंदर हम पूरी प्रॉपर स्टडी करके क्या पूरे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं 70 आउट ऑफ 70? अगर हमारा कुछ भी नहीं हुआ है, देखो गाइज अगर आपका कुछ भी नहीं हुआ है तो सबसे पहले आपको ये टारगेट बनाना पड़ेगा, ये गोल बनाना पड़ेगा कि सच में मैं वो करूंगा। अपना खुद का मोटिवेशन, मोटिवेशन कहीं से लेने की जरूरत नहीं है, मोटिवेशन खुद का लाना पड़ेगा कि हाँ करके दिखाऊंगा, करके दिखाऊंगा, करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले कमेंट बॉक्स भर दो कि सर बिल्कुल प्रॉमिस है कि आप जो आज दे रहे हो उसको हम करके दिखाएंगे। और बहुत सिंपल दे रहा हूं, ऐसा भी नहीं बहुत नेक्स्ट लेवल का डिफिकल्ट कुछ दे रहा हूं कि आपको इस तरह से करना है, ऐसा कुछ नहीं, एकदम सिंपल तरीका, बस ये पैटर्न को आपको फॉलो करना है। अगर आपने फॉलो कर लिया तो भाई आपकी लाइफ जिंगा लाला, और कुछ भी आपने साल भर में नहीं पढ़ा होगा, पर लास्ट के टाइम पे दिन रात एक करके पढ़ना पड़ेगा, जिससे क्या होगा कि आपके PHYSICS में मार्क्स बहुत अच्छे आ जाएंगे। देखो गाइस, इंग्लिश के बाद जो मेन पेपर है उसमें से जो PHYSICS है वो पहला पेपर ही है। अगर पहला पेपर अपना खराब चला जाता है तो आगे पेपर पे इसका बहुत बुरा इफेक्ट होता है गाइस, इसीलिए पहला पेपर अपना बहुत अच्छे से जाना चाहिए। देखो इंग्लिश के बाद, बाद अपने पास एक अच्छा खासा टाइम है जिसको भी हम यूज करेंगे, बट हमारी प्लानिंग हम पहले से ही करके रखेंगे, जिससे हमारे, हमें और पढ़ने में हेल्प होगा और हमारा स्कोर बढ़ने में भी हेल्प होगा। तो गाइस देखो सबसे पहली बात करूंगा, देखो आपने PHYSICS के अंदर 1 मार्क्स का क्वेश्चन, 2 मार्क्स का क्वेश्चन, 3 मार्क्स के क्वेश्चन, 4 मार्क्स का क्वेश्चन। अगर आपका कुछ भी नहीं हुआ है तो मैं आप सभी को पहले बोलूंगा 1 मार्क्स का क्वेश्चन, 2 मार्क्स का क्वेश्चन, 3 मार्क्स का क्वेश्चन कर लो, क्योंकि जो लास्ट का 4 मार्क्स का क्वेश्चन होता है ना उसमें ऑप्शन होता है, और अगर इनकेस एक कोई क्वेश्चन 4 मार्क्स का आ रहा है, एक कोई क्वेश्चन 4 मार्क्स का आ रहा है, तो बाकी ऑप्शन आपको दिया रहेगा 2 2 मार्क्स का स्प्लिट करके, 2 2 मार्क्स का स्प्लिट करके दिया रहेगा। तो अगर आपने 1 मार्क्स, 2 मार्क्स, 3 मार्क्स का क्वेश्चन किए तो ये क्वेश्चन आप आराम से अटेम्प्ट कर लोगे। हाँ, अगर आपका सब कुछ हो चुका है तो आप 4 मार्क्स का क्वेश्चन भी कर लो, और 4 मार्क्स के क्वेश्चन इतने ज्यादा भी नहीं है, बहुत कम है, और उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आप सभी को आता ही है। तो प्लीज कमेंट करके मुझे बताओ कि 4 मार्क्स के क्वेश्चन, मैंने बहुत सारी चीजें आप लोगों को बताई है, मैं देखना चाहता हूं कि अभी भी आपने कितने 4 मार्क्स के क्वेश्चन कर लिया और प्रैक्टिस कर लिया। कमेंट में लिखना जरूर, मुझे देखना है। अब इसके बाद बात करूंगा गाइस कि देखो ये जितने दिन अपने पास बचे हुए हैं उन दिनों के अंदर अपने पास अगर आपको फटाफट फटाफट PHYSICS करना है तो अगर आप डिटेल में बैठ के पढ़ना स्टार्ट करोगे, चार-चार घंटे का वीडियो सुनोगे, पांच-पांच घंटे का वीडियो देख के फिर खुद का प्रैक्टिस करना स्टार्ट करोगे, यहाँ वहां कुछ भी देखोगे, तो भाई कुछ नहीं होने वाला, तो कुछ नहीं होने वाला, पहले बता दे रहा हूं। तब ये टारगेट बिल्कुल कुछ नहीं हो पाएगा, हो सकता है बहुत बुरा हाल हो जाएगा इस। तो इस समय दिमाग से काम कर रहा है, मतलब गधा मजूरी नहीं करना, स्मार्ट वर्क करना है। तो शॉर्ट नोट्स, शॉर्ट नोट्स और शॉर्ट नोट्स मतलब एकदम जो नोट्स एकदम शॉर्ट हो, मैं शॉर्ट नोट्स की बात नहीं कर रहा हूं, जो नोट्स बहुत छोटे हैं और आपके बीस-बीस तीस-तीस पेजेस के जो चैप्टर हैं उनको एक पेज या दो पेज में सिमटा के अगर कोई ऐसी चीजें आपको प्रोवाइड कर रहा है तो भाई वो चीजें इस समय बेस्ट है। अगर चार-चार घंटे का जो लेक्चर है अगर एक से डेढ़ घंटे या दो घंटे में कोई दे रहा है तो भाई वो बेस्ट है इस टाइम। देखो इस समय समझने समझाने का टाइम नहीं है, इस समय वो टाइम है भाई कैसे ना कैसे करके खत्म करो, खत्म करो भाई। और इसके बाद बोर्ड का जो क्वेश्चन बैंक है वो आपने हर चैप्टर का लाइव सेशन देखा, हर चैप्टर का मतलब छोटे छोटे लाइव सेशन देखे, या तो छोटे छोटे आपने वन शॉट वीडियोस देखे। ये देखने के बाद क्वेश्चन बैंक में जिस तरह के एमसीक्यूज दिए हुए, जिस तरह के one marks question, two marks question, three marks question, वो आपने देखा। इसके बाद गाइस आपने आ, मतलब कि अगर मान लो आप कोई बहुत बड़ा बहुत बड़ा क्वेश्चन का आंसर दिया हुआ है और आपको इतना याद नहीं हो रहा है, तो भाई एक चीज याद रखो, टू मार्क्स के लिए चार पॉइंट मेन पॉइंट याद रखो, थ्री के लिए सिक्स पॉइंट याद रखो। अगर आपसे उसका याद नहीं हो रहा है, अगर पूरा का पूरा नहीं हो रहा, तो एटलीस्ट ऐसा करके रखो, अगर उसके अंदर कोई डायग्राम्स है तो डायग्राम्स करके रखो, जिससे क्या होगा, डायग्राम आप ड्रॉ कर दोगे ना, आधा काम वहीं खत्म हो जाता है। उसको प्रॉपर लेवलिंग देना आपने सीख लिया तो आधा काम वही खत्म हो जाता है। न्यूमेरिकल्स की बात करो, अगर आपका टारगेट पूरा है तो भाई न्यूमेरिकल्स भी साथ में लेके चलो, पूरा सेवेंटी आउट ऑफ सेवेंटी पूरा टारगेट है तो न्यूमेरिकल कैसे साथ में लेके चलो। देखो क्वेश्चन बैंक में जिस तरह के न्यूमेरिकल्स दिए या तो ट्वेंटी वन में जिस तरह के न्यूमेरिकल्स दिए हुए, या तो सॉल्ट जिस तरह के न्यूमेरिकल्स दिए, उन चैप्टर को साथ में लेके चलो। देखो एग्जाम में उसी तरह, उसके अलावा कुछ नहीं दिखेगा, आप आराम से अटेम्प्ट करके आओगे। आप जो सोच रहे हो ना कि ऐसे डेंजर डेंजर, बहुत सिंपल न्यूमेरिकल्स BOARD EXAM में पूछे जाते हैं, बहुत सिंपल न्यूमेरिकल। प्रॉब्लम यहाँ होता है कि देखो पेपर उनके लिए हार्ड जाता है जो कुछ करते नहीं, जो कुछ करना नहीं चाहते, और जो करना चाहता है उसे आराम से हो जाएगा। अब सर इतनी सब चीजें तो आपने बता दी, सर टाइम बहुत कम है। अरे बहुत टाइम है, बहुत टाइम है। जैसे लोकल ट्रेन में हम जब चढ़ते हैं तो बाहर वाला बंदा बोलता है भाई बहुत जगह है, और सच में कैसे न कैसे लड़ते लड़ते हम अंदर घुस ही जाते हैं। समझ में आ रहा है? तो बहुत टाइम है, सच बता रहा हूँ, बहुत टाइम है। बट डेली एक ही लेक्चर, एक ही PHYSICS का बस एक चैप्टर कर रहे हैं। आज आप सभी को मुझसे प्रॉमिस करना पड़ेगा, आज कोई भी, मैं ये भी नहीं बोल रहा हूं, बस एक चैप्टर, बस एक चैप्टर करना है दिन भर में, क्योंकि बा, आपको बाकी भी करना है ना, क्योंकि केमिस्ट्री और मैथ के लिए बहुत कम टाइम है। केमिस्ट्री और मैथ के लिए आपके पास एक ही दिन का टाइम है, जो एग्जाम के बीच का जो गैप उसमें एक ही दिन का टाइम है। तो आपको डेली बस PHYSICS का एक चैप्टर करना है, वो आपके ऊपर है कौन सा करना है। एटलीस्ट मेरे तरफ से अगर आपने ग्यारह चैप्टर कर लिए और बाकी चैप्टर के वन मार्क्स क्वेश्चन, डायग्राम्स ये सब कर लिए, फोड़ के आ जाओगे एग्जाम को, समझ में आ रहा है। तो डेली एक किया तो आठ नौ दिनों के अंदर आपके नौ चैप्टर हो जाएंगे। और ट्वेंटी वन जब एग्जाम देके आओगे तो ट्वेंटी वन का भी शाम का दिन, रात का दिन रहता है अपने पास ट्वेंटी वन का, तो twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six, क्या इसके इन दिनों में क्या डांस करोगे? इन दिनों में क्या डांस करोगे भाई? बिल्कुल नहीं, समझ में आया? तो ट्वेंटी वन का शाम का देखो जम के पढ़ लो ये एग्जाम के टाइम में, ये नहीं बोलूंगा, जितना दम लगा सकते हो, जितना आपके अंदर जोर है सब लगा दो, देखो रिजल्ट चेंज कर दोगे आप, समझ आ। फिर भी हमने एक दिन एक PHYSICS का दिया हुआ है। अब इसके बाद कहां से करना है गाइस, अब मेरे गिरी ट्यूटोरियल चैनल पे, Pradeep Giri eleven twelve Giri tutorial channel पे PHYSICS वन, Pradeep Giri eleven twelfth academy में PHYSICS टू दोनों आराम से पढ़ा हुआ है। वीडियोस को अगर आपने वीडियोस की स्पीड को बढ़ा दिया तो और अच्छे से कर लोगे। सबसे पहले क्वेश्चन बैंक उठा लो। सबसे पहले अगर आपके पास क्वेश्चन बैंक, बोर्ड का क्वेश्चन बैंक तो मैंने बताया है कैसे कहाँ मिलेगा, अपने ऐप पे है। अपने ऐप पे मैंने हर सब्जेक्ट का मैंने लगा दिया बोर्ड का क्वेश्चन बैंक, जिससे आप देख जाके देख सकते हो, डाउनलोड करो और फटाफट देख लो। और साथ में इंग्लिश का कोर्स 99 का कोर्स हमने लगाया, उसको जाके परचेस कर लो कुछ ही दिनों के अंदर, क्योंकि सीट पूरा भर जाएगा तो फिर वो नहीं मिल पाएगा। और बहुत सारे बच्चे फिर मुझे मैसेज करोगे तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा, तो जिनको जरूरत है, और 99 मतलब कुछ नहीं होता, समझ में आ रहा है, तो आप जाके फटाफट वो ऐप पे मैंने क्वेश्चन बैंक लगाया हुआ है, उसको देखो कि कौन कौन से क्वेश्चंस है। फिर वन शॉट वीडियो एक बार देखो, अगर आपका कुछ नहीं हुआ समझ के कुछ, तो एक बार समझ लो, 1.5 की स्पीड बढ़ा के फटाफट फटाफट देख लो। फिर उसमें से जो क्वेश्चन बैंक में आए क्वेश्चन, उन क्वेश्चन बैंक की क्वेश्चंस की क्या करो, प्रैक्टिस करो। और डेली PHYSICS का एक चैप्टर, केमिस्ट्री का अगर आप करना चाहते हो तो एक चैप्टर, और मैथ के दो चैप्टर। और कल के दिन भी, कल के दिन केमिस्ट्री को दो कर दो, मैथ को एक करो, PHYSICS पर डेली एक ही करो, समझ में आ रहा है। और इंग्लिश का तो टेंशन नहीं लेना, ऐप पे अगर आप चले गए तो ऐप पे बहुत सारी चीजें हो जाएगी, और इंग्लिश का तो लेक्चर कंटिन्यू चल रहा है। और डेली भाई शाम को आया करो, साढ़े सात बजे मेरा लेक्चर होता है और राहुल सर का नौ बजे होता है, और इंग्लिश का लेक्चर दोनों चैनलों पे चल रहा है, PRADEEP GIRI अब या इलेवन ट्वेल्थ अकेडमी और PRADEEP GIRI Update। आप कहाँ हो? <laughs> चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys, जय हिंद एंड जय महाराष्ट्र दोस्तों।